नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग? कैसी गई दिवाली की छुट्टियाँ, है ना? बहुत इंजॉय कर लिया, बहुत लंबी छुट्टी थी। अभी हमें पढ़ाई करनी है, ठीक है? अभी तो पुराना आप सब भूल गए होंगे, इसलिए मैं दोबारा रिवीजन करवा रही हूँ। सबसे पहले हम ग्रामर का रिवीजन करेंगे, व्याकरण का पाठ दस, ओके? काम बताने वाले शब्द यानी क्रिया। काम बताने वाले शब्द को हम क्या कहते हैं? क्रिया। क्रिया क्रिया किसे कहते हैं? जो काम बत, जो काम बताता है उसे हम क्रिया कहते हैं। यहाँ देखो क्या दिया है। कोयल कूके मुन्नी गाए, गुड़िया देखो दौड़ लगाए, पापा रोज सैर है करते, मम्मी बोले हँसते हँसते, करते रहते सब कुछ काम, काम ही है क्रिया यह जान। देखो कोयल, कोयल क्या है? हमारी संज्ञा है, एक पक्षी है जो कूके, कोयल कूकना यानी कोयल की बोली, तो ये क्या है? कूके मीन्स क्रिया। कूके का वो क्या होगा? क्रिया है। कूके क्या है? क्रिया। मुन्नी गाय, तो गाय क्या है? क्रिया है। गुड़िया देखो दौड़ लगाए, तो दौड़ क्या है? क्रिया है। पापा रोज सैर है करते, सैर क्या है? क्रिया है। मम्मी बोले हँसते हँसते, बोलना और हंसना क्या होता है? दोनों क्रिया होते हैं। करते रहते सब कुछ काम ही है क्रिया यह जान, यानी काम ही क्रिया है, यह हमें जान लेना चाहिए। चलो, हम सब कुछ ना कुछ काम करते रहते हैं, जैसे खाना, सोना, हंसना, रोना, उठना, बैठना, चलना, फिरना, पढ़ना, खेलना आदि। तो जैसे मैं मान लो फॉर एग्जांपल, उदाहरण के तौर पे मैं बोल रही हूँ कि जैसे मैं वीडियो में बोल रही हूँ तो बोलना मेरी क्या हो गई? क्रिया हो गई। और आप सुन रहे हैं, देख रहे हैं, तो देखना और सुनना वो आप लोगों की क्रिया हो गई, आपका काम हो गया, है ना? तो इसको बढ़िया से आप लोग सुनिए अच्छे से। मैं इसमें आईबीएल भी सबसे पूछूँगी ऑनलाइन क्लास में, ठीक है?
देखो दिया है, काम बताने वाले शब्दों को क्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं? क्रिया कहते हैं। काम बताने वाले शब्दों को हम क्या कहते हैं? क्रिया कहते हैं। नीचे दिए गए चित्रों में हो रहे कामों को देखो और समझो। अब देखो यहाँ एक लड़की है जो क्या कर रही है? नाच रही है, नाचना यानी डांस कर रही है। तो नाचना उस लड़की की क्या हो गई? उसका काम क्या है? वो कौन सा काम कर रही है? वो नाचने का काम कर रही है। तो नाचना क्या हो गया? क्रिया हो गया। क्या हो गया? क्रिया। नाचना क्या हो गया? उसका क्रिया हो गया। फिर देखो यहाँ एक लड़का है, एक लड़की है, दोनों बातें कर रहे हैं। तो बोलना, दोनों बोल रहे हैं, तो उनका जो बोलना है वो उनकी क्या हो गई? क्रिया, यानी वो बोलने का काम कर रहे हैं एक दूसरे से। तीसरा हमारा है, देखो एक लड़का है जो टेबल पर बुक रख के, नोटबुक रख के लिख रहा है। तो उस लड़के का, वो लड़का क्या काम कर रहा है? लिखने का काम कर रहा है। तो लिखना क्या हो गया? क्रिया। लिखना उसकी क्रिया है। फिर देखो एक पक्षी है जो उड़ रहा है। तो पक्षी जो है कौन सा काम कर रहा है? उड़ने का काम कर रहा है। तो उड़ना उसकी क्या हो गई? क्रिया हो गई। फिर एक लड़का है जो हंस रहा है, देखो दांते दिखा रहा है, दांत दिखा रहा है ना, तो उसकी क्रिया, उस वो कौन सा काम कर रहा है? वो हंसने का काम कर रहा है। तो उसकी क्रिया क्या हो गई? हंसना। दो बच्चे जो हैं छुपन छुपाई खेल रहे हैं ना, देखो आंखें बंद किया है, गर्ल्स जो लड़की है वो छुप गई है, दोनों खेल रहे हैं। तो उन दोनों, वो दोनों कौन सा काम कर रहे हैं? खेलने का काम कर रहे हैं ना, तो खेलना उनकी क्रिया हो गई। फिर देखो यहाँ एक लड़की है जो झूले पे बैठी है, है ना, डाल है, झूला पड़ा है, तो वो लड़की झूल रही है, झूला, तो झूलना उसकी क्या हो गई? क्रिया हो गई। फिर एक लड़का बैठा है जो आंखों पे हाथ रखे हुए रो रहा है, है ना, तो उसकी क्रिया, वो कौन सा काम कर रहा है? वो रो रहा है, तो रोना उसकी क्रिया हो गई। फिर उसके बाद देखो एक लड़का खड़ा होके जो है नहा रहा है, क्या कर रहा है? नहा रहा है। तो नहाना क्या हो गया? उसका क्रिया हो गई। उसकी क्या हो गई? उसकी क्रिया नहाना हो गया, है ना। चलो उसके बाद देखो कुछ काम हम करते हैं और कुछ काम जो है अपने आप हो जाते हैं। जैसे दिन निकलना, सूर्य निकलता है, सूर्य डूबता है, दिन होता है, रात होती है, ये अपने आप होता है, हम में से कोई इसको करता नहीं है। बारिश होना, हवा चलना, है ना, तो ये सब अपने आप हो जाते हैं। फिर देखो हमने क्या सीखा, क्या जाना। वे शब्द, वे शब्द जिनसे काम करने या होने का पता चलता है क्रिया कहलाते हैं। वे शब्द जिनसे काम होने या करने का पता चलता है उसे क्या कहते हैं? क्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं?
क्रिया कहते हैं। चलो अब हम अभ्यास करेंगे। देखो क्या सम, देखे क्या हमने समझा। चित्र देखकर सही काम पर गोला लगाना है। अब देखो पहला चित्र किसका दिया है? एक लड़के का दिया है जो ब्लैंकेट डाल के ऐसे देखो पीलो पे सर रख के क्या कर रहा है, सो रहा है। किसका चित्र है? सोने का। खा रहा है? नो, ना खाना है ना पीना है, क्या कर रहा है वो? सोना। तो सोने पे हम गोला लगाएँगे। फिर देखो एक लड़का है वो जो माइक पकड़ के बोल रहा है, है ना? तो उसमें हमारा ऑप्शन दिया है पीना, गाना, बजाना। माइक लेके ना कोई पानी पीता है ना बजाता है, क्या करता है? गाना गाता है ना, तो हम गाना पे गोला लगाएँगे, सर्कल करेंगे। फिर देखो यहाँ एक लड़का एक लड़की जो आगे पीछे जो है चलना, दौड़ना, कूदना। तो देखो ये तो ना चल रहे हैं, चलते तो हम आराम से हैं, ना कूद रहे हैं, ये दोनों क्या कर रहे हैं? दौड़ रहे हैं। तो हमें किस पे सर्कल करना है? दौड़ना पे। किसके करना है? दौड़ना पे। फिर देखो दो लड़के हैं जो आपस में बातें कर रहे हैं, बोल रहे हैं कुछ। तो ऑप्शन दिया है बोलना, चलना, पढ़ना। तो ना ये पढ़ चल रहे हैं ना ये पढ़ रहे हैं, क्या कर रहे हैं? बोल रहे हैं। तो हमें किस पे सर्कल करना है? बोलना पे गोला बनाना है। ओके, अब देखो नेक्स्ट पे चित्र देखकर खाली स्थान भरो। यानी चित्र देखकर जो है वो हमें खाली जगह भरना है। देखो एक लड़की है जो दौड़ रही है, एक लड़की है जो रस्सी कूद रही है, एक पक्षी है जो पेड़ के ऊपर उड़ रहा है, पेड़ पर किसका फल लगा है? सेब है। फिर उसके बाद जो है लड़का है जो पेड़ से सेब तोड़ रहा है, है ना? तो देखो अब हम यहाँ देखेंगे, पहला दिया है राघव सेब खाली जगह रहा है, तोड़ या मोड़। हम तो सेब तोड़ सकते हैं, सेब को कोई मोड़ सकता है? कागज थोड़ी है कि हम उसे मोड़ लेंगे, है ना? तो यहाँ तो पहले से ऑलरेडी फील है तोड़। अब ख नंबर पिंकी जो है दौड़ रही है, सो रही है या दौड़ रही है। तो चित्र जो है, चित्र में तो कोई सो तो रहा नहीं है। तो अब ये रही जो दौड़ रही है वो पिंकी है। पिंकी क्या कर रही है? दौड़ रही है। तीसरा है रमा रस्सी खाली जगह चल या कूद रही है। देखो रस्सी लेके कोई चित्र में चल नहीं रहा है, है ना? चित्र में यहाँ रस्सी लेके रमा कूद रही है। तो ये हो गया। फिर उसके बाद हमारा है पंछी उड़ रहा है या बैठा है। तो पेड़ के ऊपर पंछी बैठा नहीं है, वो उड़ रहा है, है ना? देखो यहाँ उड़ रहा है। उसके बाद हमारा है कि बादल बरस रहे हैं या गरज रहे हैं। बादल जो है वो ना बरस तो नहीं रहे, बारिश हमारे चित्र में कहीं नहीं हो रहा है ना। बादल ऊपर दिए हैं तो वो बहुत तेज गरज रहे हैं। तो ये हमारा खाली जगह हो गया है ना। उसके बाद अब देखो कि क्या दिया है। पूरे दिन आप बहुत से काम करते हैं, कोई पांच काम लिखो। ये ज़रूरी नहीं है कि मैं जो लिखी हूँ वही लिखना है, ये आप अपने आप से भी कर सकते हैं। पहला पढ़ना, फिर सोना, भागना, कूदना, खेलना, है ना, लिखना, ये सब हमारी दिनचर्या है, हम काम करते हैं। नहाना, खाना, तो ऐसे बहुत से वर्ड हो, शब्द हैं जो हम दिन भर में करते हैं, जो हमें लिखना है। ठीक है, अब मैं आप लोगों से आईबीएल पूछूंगी। जैसे कि मान लो रमा रसी, मान लो कि मैं मैं आपको पढ़ा रही हूँ, है ना, बोल रही हूँ, तो बोलना क्या है? मेरी क्रिया है। आप देख रहे हो वीडियो, कि आप वीडियो देख रहे हो, देखना क्या है? ये एक क्रिया है। सुनना क्रिया है। तो ये तो मैं आपको आप I B L, I B L means inquiry based learning, ठीक है। तो आईबीएल क्वेश्चन में ये होगा कि इसमें से आपने कितना सीखा, ये मैं आपसे जानूंगी, ठीक है। तो अब मुझे ये बताओ कि इमली जो है, सॉरी, आप मुझे ये बताओ कि हम घूमने जा रहे हैं तो हमारी क्रिया क्या है? हमारी क्रिया क्या है? हम घूमने जा रहे हैं तो हमारी क्रिया क्या है? घूमना हुआ ना। तो इस तरह के क्वेश्चन जो होते हैं वे हमारी क्रिया कहलाते हैं। जैसे कि राम खाना खा रहा है तो राम की क्रिया क्या होगी? राम खाना खा रहा है। रमा दौड़ रही है, सीता गा रही है, अर्चना पढ़ा रही है, है ना। तो नित्या पढ़ रही है, नित्या टीवी देख रही है, ठीक है। तो ये सब जो है हमारे क्रिया है। तो I think आपको समझ में सब कुछ आ गया होगा। ये जो है चार बार हो गया समझाते हुए, है ना। हमने ऑनलाइन में भी पढ़ा, एक बार चैप्टर पे भी डिस्कस किया, फिर उसके बाद हमने इसको रिवीजन शीट में भी किया, रिवीजन भी कर लिया। ये चौथी बार रिवीजन हमारा चल रहा है ना। तो मुझे नहीं लगता कि क्रिया किसी को समझ में नहीं आया होगा। ओके बच्चों, बाय एवरीवन, नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे। Okay, bye bye.